हेलो, वेलकम टू प्रियंकास किचन, आज हम बनने वाले हैं दाल, यह जो दाल है दाल आप कोई रोटी के साथ चावल के साथ भी खा सकते हों, दाल बनने के लिए मैंने आदा कप मूंग दाल ली है, आदा कप तून दाल, इसको एक साथ मैं अभी मिक्स करती हूं, उसे अच् कटी हुई हरी मिर्च, करी पत्ते, कटा हुआ दनिया, कटा हुआ एक टमाट लिया है, और तड़का देने के लिए हिंग, राई, जिरा, हल्ली, और टेस्ट के लिए नमक, सबसे पेले दाल को अच्छी दरसे पकाना है, देको दाल प्रेशर कुकर में बहुत जल्दी पक ज स्प्रेशर कुकर में दाल पकाने के लिए इसमें मैं एक गलास पानी दालते है, अभी मैं इसमें दालती हूँ, आदा टेबल स्पूल चीन ही तमाट और एक टेबल स्पूल घ्रमक और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं इसमें डालती हूँ 1 टेबल स्पूल गी देखो मैंने डाल पते समय ही उसमें 1 टेबल स्पूल नमक डाला है कॉआंटक क्टा हुआ टमाटक डाला है चिनी डाली है और ठोड़ा एक टेबल स्पून गी डालाई अभी प्रेशर्ट करट बाल तो प्रेशuard कुकर में रदाल वन चल्दी परउप्चा यह इसको 2 सितिया निकालनी है दो सिटी निकलने के बाद उसकी पूरी स्टीम निकलने के बाद अच्छी तरह से डाल पक जाएगी देखो प्रेशन कुकर की दो सिटी भी निकल गई है और पूरी उसके अंदर जो स्टीम थी वह भी पूरी निकल गई अभी देखते हैं दाल का इसी पूरी देखो बहुत अच्छी दाल पक रहे हैं इस तरह से ओ दाल पकना चाहिए अभी हम उसको देखे हैं मैं इसमें डालती हूं दोन टेबल स्पूल ओईल थोड़ा गराम हना चाहिए आप गरम तोनी लागा है पी इसमें दालना है वन तेबल स्पून राइगी वन तेबल स्पून जिरम करीपते करीवी हरी मुच्छ वन तेबल स्पून थाइप चाहिए वन तेबल स्पून पगर क्षोरे मैं वन्वाण तेबल तेबल स्पून डगराम इसको दीनी आख पर ही सिफ 2 या 3 मिनित के लिए करना चाहिए आपको कितनी गाली चाहिए कितनी पतली चाहिए उस साइब से आप पानी दा सकते हो वह बहुत गाली है मैं उसको थोड़ी पतली करते हूँ सिर्फ तीन मिनित पे लिए उसको पतमा दीशे देखो तीन मिनित हुआ है डाल भी अच्छी पत देए अभी मैं इसमे रदी हूँ जुलिया कता हुआ देखो बहुत टेस्टी दाल बन के तैयार है यह जो दाल है आप कोई रोड़ी के साथ नान के साथ और चावल के साथ खा सकते हैं आप भी दाल बनाए आप भी बनाएं आपके अनुबह शेर कीज़े लाइक कीज़े सब्सक्राइब कीज़े फिर हम मिलते हैं नई रेसिपिक के साथ तब तब के लिए गुडबाई हव नाइस डेग